ब्रेके बाव का स्वागत है सोलम में जिला प्रशासन ने करोना को नियंतरे करने के लिए बेहत कारगर करदम उठाए है एक और जहां उन्होंने मंदिर मस्जित गुरु द्वारे बंद करवाए हैं ताके करोना किसी भी हल्क में हिमाचल में प्रवेशन न कर पाए ये नियंडे तबी ठीक सावित हो पाएं के अगर परटेश के जनता इन नियंडे का स्वागत करते हुए उन पर अमल करेगी और घरों से कम से कम बाहर निकलेगी सोलन में जिला परशासन ने करोना को नियंदरित करने के लिए बेहत कारगर कदम उठाए हैं एक और जहां उन्होंने बंदर मस्जित गुरुद्वारे बंद करवाए हैं बहीं भीडवार बले बेवसाइक संस्थानों को भी बंद करवा दिया है पिछले कल सोलन कसोली और आसपास के क्षेत्रों के होटल भी बंद करवाने के निर्देश चारी कर दिये गए थे ये सब निर्णे इसलिए लिये जा रहे हैं ताकि करोना किसी भी हालत में हिमाचल में परवेश ना कर पाए ये निर्णे तभी ठीक साबित हो पाएंगे अगर परदेश की जनता इन निर्णे का स्वागत करते हुए उन पर अमल करेगी और घरों से कम से कम निकलेगी आज भी जिला प्रशावसन ने महतरपूर निर्णे लेते हुए सोलन से लगते और राजियों की सीमाओं को सील कर दिया है इस बारे में अधिक चानकारी देते हुए अधिरेक्ट पुलिस अधिकशक शिपकुमार ने बताया कि परदेश सरकार के आदेश पर सोलन से लगती अन्य राजियों की सीमाओं को पूरी तरह से सील कर दिया गया है जिसके चलते किसी भी परिटक को हिमाचल में परवेश्ट नहीं दिया जा रहा है उनने बताया कि ये ने ने करोना के चलते लिया गया है ताकि कोई भी करोना पीडित हिमाचल में परवेश्ट ना कर सके जैसा कि आपको विदित है आप भी लोगों को अवेर कर रहे हैं हिमाचल सरकार के पिछले कल आदेश आये हैं कि जो भी प्रेटक हैं उनकी एंट्री करोना वाइरस का जो एक महामारी फैली है उसको देखते हुए बंद की गई है तो इसको इंप्लिमेंट करने के लिए क्यों कि पुलिस डिपार्टमेंट प्राइमरी एजंसी है तो हमने जो भी बॉर्डर्स हैं नेवरिंग स्टेट के साथ उसको सील कर दिया है वहाँ पे जो हमारे एंप्लॉईज लगे हैं उनके साथ साथ हमने डिस्टिक एडमिनिस्टेशन से रिक्वेस्ट किया था कि हेल्थ के आदमी भी वहां रहेंगे जो भी लोग बाहर से आ रहे हैं उनकी प्रॉपर वहां पे जांच की जा रही है और जो प्रेटक हैं उनको हमाचल में एंट्री नहीं दी जा रही है सरकार के आदेशानुसार